जय हिंद। पार्लियामेंट के जो गुण थे, दोष थे, विशेषताएं वो हम देख चुके हैं। अब हम बढ़ते हैं कि पार्लियामेंट वर्क कैसे करती है, संसद आखिर किस प्रकार से संचालित होती है और उसे संचालित करने वाले साधन कौन-कौन से हैं। अब कोई भी यदि बैठक हो रही है किसी भवन में, किसी हॉल में या किसी संसद में, है ना, हमारे यहाँ पार्लियामेंट का नाम क्या है? संसद। तो संसद में यदि कोई बैठक हो रही है तो उनके कुछ नियम कानून होते होंगे। बैठक का मतलब क्या होता है कि बैठक का एक अध्यक्ष होता है और बाकी सभी सदस्य होते हैं जो बैठक के मुद्दों पर क्या करते हैं, चर्चा करते हैं, अपने अपने मत रखते हैं। अब अपने अपने मत तो सभी रखना चाहते हैं, सत्तारूढ़ पार्टी भी अपने मत रखना चाहती है और जो विपक्ष में बैठे हैं वो भी अपना मत रखना चाहते हैं। तो अगर हमारे यहाँ तो लगभग 500 के ऊपर मेंबर्स है ना, 545, तो सेटिंग में 500, 535, 540 ऊपर नीचे होते रहते हैं। अगर सभी को बोलने का मौका देते रहे तो क्या हो पाएगा सेशन में सारी बातचीत? दिन कम पड़ जाएंगे, एक सेशन में सारी बातचीतें नहीं हो पाएंगी। तो इसके लिए कुछ अवधारणाएं, नियम कानून और कुछ साधन बनाए गए हैं जिसके अकॉर्डिंग ये सारी चीजें वर्क करती हैं, है ना। और इन सारी चीजों का डिसीजन मेकर या फिर एक अध्यक्ष होता है जो चीजों को डिसाइड करता है कि हमें किस चीज को एक्सेप्ट करना है और किस चीज को एक्सेप्ट नहीं करना है, किसे सवाल पूछने का मौका देना है और किसे पूछने का मौका नहीं देना है, किसे बीच में रोक देना है और किसे अपनी बातचीत को जारी रखने का मौका देना है। ये सब कौन देखता है? अध्यक्ष देखता है। अच्छा, इसका महत्व क्या है साधन का? तो इसका महत्व ये है कि संसदीय कार्यवाही के साधन संसद को उसके लक्ष्यों को प्राप्त करने में सहायता व महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये सदन में कार्य के व्यवस्थित और त्वरित संचालन में क्या करते हैं? कोई भी चीज व्यवस्थित कब चलेगी? जब वो एक रूल्स के अकॉर्डिंग वर्क करेगी। संसदीय प्रक्रियाएं स्थिर नहीं है, समय की बदलती मांगों को पूरा करने के लिए उनमें लगातार विकसित होना चाहिए। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि आज जो संसद के नियम है वो कभी बदले नहीं जा सकते। हो सकता है समय की मांग में कुछ चीजों के परिवर्तन की जरूरत हो, है ना। हो सकता है शून्यकाल एक घंटे की जरूरत थी तो पहले शून्यकाल एक घंटे का होता था, अब शून्यकाल बड़ा भी हो सकता है, शून्यकाल छोटा भी। तो समय की मांग है, ऐसा नहीं कि अब शून्यकाल चार घंटे का है तो अगर सभी खाली बैठे तो शून्यकाल में सारा समय खराब किया जा रहा है। सदन का समय बहुत महत्वपूर्ण होता है। आपके जो वहां प्रतिनिधि बैठे हुए हैं वो किसका नेतृत्व कर रहे हैं? आप ही का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, आप ही ने उन्हें उन्हें भेजा है, तो किसके बारे में बात करेंगे? आपके बारे में, जनता के बारे में। तो एक एक मिनट कीमती है वहां पर। भारत की संसदीय प्रणाली के परिणाम स्वरूप प्रक्रियाओं और उपकरणों की अधिकता हुई है। ये सदस्यों को सदन में विभिन्न समस्याओं को उठाने के साथ साथ कार्य के सुचारू और व्यवस्थित संचालन में क्या करते हैं? सहायता करते हैं। अब सीधे आते हैं साधनों में। सबसे पहला होता है बैठक को बुलाना या समन जारी करना, जिसे हम समनिंग बोलते हैं, समन कहते हैं। अच्छा, इस समन शब्द बहुत सुना होगा आपने। क्या होता है इस समन शब्द का मतलब? इस समन शब्द का अर्थ क्या होता है?
समन मतलब बुलाना, है ना। आपने देखा होगा अक्सर न्यूज में सुना होगा, ईडी ने समन भेजा, नारकोटिक्स ने समन भेजा, एनसीबी ने समन भेजा, सीबीआई ने समन भेजा। तो वो जिस व्यक्ति को समन भेज रहे हैं, इसका मतलब है वो उस व्यक्ति को क्या कर रहे हैं, बुला रहे हैं अपने पास कि आइए बैठकर चर्चाएं करते हैं। यहां पर जो समन है वो भेजते हैं राष्ट्रपति। किसे भेजते हैं? loksabha को या rajyasabha को और उसके सदस्यों को। किस चीज के लिए? सत्र बैठाने के लिए, कि सत्र शुरू करने का समय है, आप सभी कहां पर आइए, संसद में आइए। देखिए, samvidhan के अनुसार राष्ट्रपति संसद के प्रत्येक सदन की बैठक किसी भी समय और स्थान पर बुला सकता है। अब स्थान का मतलब ये मत समझ लो ना अपने घर पे बुला लिए, स्थान मतलब संसदीय होती है, या तो rajyasabha में या तो loksabha में। राष्ट्रपति का मन किया कि आज चाय के ठेले पे हम चर्चा करते हैं, तो ऐसा नहीं कि सारे loksabha मेंबर चाय के ठेले पर आ जाएंगे, है ना। किसी भी समय बुला सकते हैं जो वह उपयुक्त समझे। इसे समन जारी करना कहते हैं। इसका मतलब कि सदस्यों को सदन तक बुलाना या सत्र का आरंभ करने के लिए बुलाना, इसे हम समन कहते हैं। हालांकि एक सत्र की अंतिम बैठक और अगले सत्र की पहली बैठक के बीच छह महीने से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। कि मतलब यदि जनवरी में पहली बैठक हुई है तो जनवरी में छह महीने जोड़ोगे तो जुलाई होता है, जुलाई से पहले दूसरे सत्र की बैठक होना अनिवार्य है। यानी दो बैठकों के बीच कितने मंथ्स? छह मंथ से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। छह महीने के भीतर आपको कितनी बैठकें बुलानी होंगी? दो। और एक साल में कम से कम कितनी बैठकें होना अनिवार्य है? दो। कितनी? दो बैठकें होना अनिवार्य है। दूसरे शब्दों में संसद को वर्ष में कम से कम कितनी? दो बार बैठक बुलाना चाहिए। एक सामान्य वर्ष में तीन अवधियां होती हैं। आपने सुना होगा संसद के कितने सत्र होते हैं? तीन। पहला बजट सत्र, दूसरा मानसून सत्र और तीसरा शीतकालीन सत्र। बजट सत्र होता है फरवरी से मई के बीच में, मानसून सत्र होता है जुलाई से सितंबर के बीच में, शीतकालीन सत्र होता है नवंबर से। अच्छा, एक चीज याद रखना, जब मैं बात कर रहा हूँ फरवरी से मई, तो इसका मतलब ये नहीं है कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई कितने महीने हो गए? चार महीने हो गए। तो इसका मतलब ये थोड़ी कि चार महीने तक रोज सदस्य आके संसद में बैठ रहे हैं और बातचीत कर रहे हैं, कार्यवाही कर रहे हैं। इसका मतलब होता है कि इन चार महीनों के बीच बजट सत्र बुलाया जाता है और जब जब आपको सदन की कार्यवाही पे बुलाया जाएगा उस समय चर्चाएं किसकी होंगी? बजट से संबंधी या बजट सत्र की चर्चाएं उस समय होंगी। तभी इन्हीं बीच में आपका बजट भी प्रस्ताव प्रस्तावित किया जाता है, देश के सामने आता है। तो तीन सत्र होते हैं, पहला बजट सत्र, दूसरा और तीसरा, और तीनों ही सत्र कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। क्या जारी करके? समन जारी करके। तो ये होता है समन जारी करना या बैठक बुलाना। फिर होता है स्थगन प्रस्ताव, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्थगन क्या होता है? पहली चीज तो स्थगन शब्द से मतलब, स्थगन मतलब रोकना, है ना। एडजर्नमेंट मोशन केवल loksabha में कहां पर आ सकता है? तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट की पॉइंट है कि केवल loksabha में आता है, और ऐसे नहीं आता कि कोई भी आया loksabha की कार्यवाही को रोक दिया, स्थगन लगा दिया, ऐसे नहीं होता। कम से कम कितने? 50 सदस्यों का समर्थन चाहिए, है ना। और इसके बाद भी loksabha अध्यक्ष द्वारा स्वीकृत या खारिज, और एक स्पेशल पावर है कि यदि इसे खारिज किया जाता है किसके द्वारा? loksabha के अध्यक्ष के द्वारा, तो आप loksabha के अध्यक्ष से इसका कारण नहीं पूछ सकते। loksabha अध्यक्ष कारण बताने के लिए बाध्यकारी नहीं है। loksabha अध्यक्ष का साफ कहना मेरा मन नहीं था तो मैंने लागू नहीं होने दिया। कितने लोगों की परमिशन चाहिए? परमिशन नहीं, समर्थन चाहिए 50 लोगों का कम से कम, और केवल कहां पर लाया जा सकता है? loksabha में। और यदि अध्यक्ष चाहें तो इसे खारिज या एक्सेप्ट दोनों ही कर सकते हैं। बात किसकी हो रही है? स्थगन प्रस्ताव की। अब एक चीज, क्या स्थगन प्रस्ताव कभी भी लाया जा सकता है? तो नहीं, राष्ट्रपति के अभिभाषण के दिन स्थगन प्रस्ताव को नहीं लाया जा सकता। अब ये राष्ट्रपति का अभिभाषण क्या होता है? राष्ट्रपति का अभिभाषण जिसे बोला जाता है प्रेसिडेंशियल स्पीच, क्या होता है राष्ट्रपति का अभिभाषण? जब भी loksabha का सत्र आरंभ होता है तो राष्ट्रपति एक स्पीच देते हैं, और वो जो स्पीच है वो किसके द्वारा तैयार की जाती है? जो सत्तारूढ़ पार्टी होती है उसके द्वारा तैयार की जाती है। जब हम राष्ट्रपति पढ़ेंगे तो मैं इस अभिभाषण को आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो राष्ट्रपति का अभिभाषण इतना समझ लीजिए, सत्र के आरंभ में राष्ट्रपति एक स्पीच देते हैं, उसे बोला जाता है राष्ट्रपति का अभिभाषण। और राष्ट्रपति के अभिभाषण के समय इस स्थगन प्रस्ताव को लाया नहीं जा सकता। अब स्थगन प्रस्ताव एक्चुअल में होता क्या है, देखो, सदन की कार्यवाही स्थगित करने का प्रस्ताव पेश करने की शक्ति को नीचे सूचीबद्ध किया गया है। एक्चुअल में क्या है ये? सदन की कार्यवाही को स्थगित करने की शक्ति, यानी सदन की कार्यवाही चल रही है, हमें इस कार्यवाही को रोकना है तो क्या लाना पड़ेगा? स्थगन प्रस्ताव। अब स्थगन प्रस्ताव ऐसे कभी भी नहीं आता, किसी भी विषय पर नहीं आता, उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं। तो कंडीशंस क्या है? इसे एक निश्चित, तथ्यात्मक, अति आवश्यक और सार्वजनिक मामले उठाने के लिए लाया जाता है। मान लीजिए कोई सार्वजनिक मुद्दा है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो संसद के सामने रखना बहुत ज्यादा जरूरी है या आवश्यक है, तो ऐसी स्थिति में सदन की कार्यवाही को रोका जाता है और एक मुद्दा जो सार्वजनिक मुद्दा है उसको उठाया जाता है। इसका उपयोग एक से अधिक विषयों को कवर करने के लिए नहीं, केवल किस कितने मुद्दे पर, एक विषय पर बात होगी। ऐसा नहीं कि आपने पांच छह चीजें पांच छह विषय पर बात रख दी, केवल एक विषय पर।
यह हाल की घटना के एक विशिष्ट मामले तक सीमित होना चाहिए और सामान्य शब्दों में तैयार नहीं किया जाना चाहिए, मतलब एक व्यवस्थित ढंग से होना चाहिए। देखो आप क्या कर रहे हो, आप संसद की कार्यवाही को रोक रहे हो। अभी जैसे हमारी बातचीत चल रही कक्षा में, सडन कोई एंट्री होती है और हमारी कक्षा की एकदम क्लास को क्या कर देते हैं, ब्रेक कर देते हैं, तो समस्या तो उत्पन्न होगी। अब यदि वो ब्रेक कर रहे हैं इस क्लास को, तो उनके अंदर आने का विषय उचित होना चाहिए, है ना। अन्यथा क्या होगा, हम नाराज होंगे और जो एंट्री ले रहे हैं वो नाराज होंगे, है ना, क्योंकि हम उन्हें नाराज कर सकते हैं। तो समस्या क्या है, बहुत सही समय पे एंट्री ली है तुमने, है ना, बात ही चल रही थी एंट्री की। इसके बाद मुद्दा कैसा होना चाहिए, और हाल ही में यदि देश में कोई ऐसी घटना हुई है जिस विषय पर हमें अभी बात करनी है, तो सदन की रूटीन कार्रवाई को रोकने के लिए स्थगन प्रस्ताव लाया जा सकता है। इसे ऐसे विषय में नहीं लाया जाना चाहिए जिसे पहले ही उसी सत्र में शामिल, यानी जिस विषय पर बात हो चुकी है उस सत्र में आप सेम उस विषय पर फिर से नहीं लाओगे। इसके अलावा इसे किसी भी ऐसे विषय से निपटाना नहीं चाहिए जो अब तक न्यायालय में तय नहीं किया, यानी जो विषय न्यायालय में चल रहा है, है ना, उन विषयों को आप यहाँ बीच में रोककर सत्र में नहीं उठा सकते। जब तक न्यायालय अपनी कार्यवाही कर रहा है तब तक उस विषय को यहाँ उठाना उचित ही नहीं है। आपने उस सब्जेक्ट को उठाया, चलो आपने कुछ चर्चा की, क्या आप कोई डिसीजन ले सकते हैं उस पर? क्यों? क्योंकि वो पहले ही न्यायालय में लंबे थे, तो जब तक उस पर कोर्ट अपना डिसीजन नहीं देगा आप उस पर किसी भी प्रकार का कानून या नियम या बदलाव नहीं कर सकते। इसे कोई ऐसा प्रश्न नहीं उठाना चाहिए जिसे किसी विशिष्ट प्रस्ताव के जवाब में संबोधित किया जा सके। इसमें किसी भी प्रकार का ऐसा प्रश्न हमें नहीं उठाना है। विशिष्ट संबोधन क्या होता है, सबसे पहले इस शब्द को समझते हैं। विशिष्ट प्रस्ताव के जवाब में संबोधित, विशिष्ट प्रस्ताव नाम से क्लियर है क्या होगा ये, जो विशेष रूप से प्रस्ताव। अच्छा, प्रस्ताव मतलब समझते हो, प्रस्ताव क्या होता है? सरल शब्द एकदम, प्रस्ताव क्या होता है? प्रस्ताव, प्रस्ताव रखना मतलब अपनी बात रखना, या लिखित रूप पर भी प्रस्ताव रख। अच्छा, प्रस्ताव दोनों रूप पर रखे जा सकते हैं, मौखिक और लिखित, है ना। पर हमारी सदन कार्यवाही लिखित तौर पर वर्क करती है, ऐसे बोलने से काम नहीं चलता, ठीक है। इसे कोई ऐसा प्रश्न नहीं उठाना चाहिए जिसे किसी विशिष्ट प्रस्ताव के जवाब में संबोधित किया गया। मतलब कोई विशिष्ट प्रस्ताव आया, उसके अगेंस्ट में क्या दिया गया है, जवाब दिया गया है। अब उस जवाब के रूप पर आप क्या नहीं उठा सकते, कोई नया स्थगन, कोई विशेष मुद्दा नहीं उठा सकते या ऐसा प्रश्न नहीं उठा सकते। अच्छा, इतनी ही कंडीशंस नहीं है, इसके अलावा एक संसदीय सत्र में कई सत्र होते हैं जिसमें प्रतिदिन कितनी बैठकें होती हैं, दो बैठकें होती हैं, एक सुबह ग्यारह से दोपहर एक बजे तक। अब इसे हम उसी रूप में जानते हैं, देखो ग्यारह से बारह बजे तक आप जिसे बोलते हो क्या, प्रश्नकाल। क्या बोलते हो आप इसे? प्रश्नकाल। और बारह से एक, इसे हम शून्यकाल के नाम से जानते हैं, है ना। हालांकि ये टाइमिंग ऊपर नीचे होती रहती है। कितने सत्र, कितनी बैठकें होती हैं? दो। loksabha के मामले में एक संसदीय सत्र स्थगन या अनिश्चित काल के लिए स्थगन, सत्रावसान या विघटन द्वारा समाप्त किया जा सकता है। अब देखो, loksabha का जो सत्र है मान लो वो चल रहा है, अब वो कितने तरीके से स्थगित हो सकता है? पहला स्थगन प्रस्ताव से, ठीक है। दूसरा अनिश्चित काल के लिए स्थगन, ठीक है, अनिश्चित काल के लिए स्थगन जैसे इसके बाद वाली स्लाइड में तो मैं आपको तब बताऊंगा। फिर होता है सत्रावसान, वो भी आगे स्लाइड में। सत्रावसान मतलब सत्र का ही क्या कर देना, समाप्त कर देना। और विघटन मतलब जब loksabha क्या हो जाती है, विघटित। इतने तरीकों से सत्र क्या हो सकता है। अच्छा, सत्र जब मैं बोल रहा हूं तो मैं सेशन की बात कर रहा हूं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसे? सेशन। जब कोई सत्र स्थगित किया जाता है तो उस सत्र में कार्य एक निश्चित अवधि के लिए रोक दिया जाता है, जो घंटों, दिन या सप्ताह भी हो सकता है। अब देखो, मैं एक चीज आपको यहीं क्लियर कर देता हूं। स्थगन प्रस्ताव आया, मान लेते हैं संसद की एक रूटीन कार्यवाही चल रही थी, किसी विषय पर बात हो रही थी, स्थगन प्रस्ताव पेश कर दिया गया और सदन की रूटीन कार्यवाही को रोक दिया गया। तो अब स्पीकर बताएंगे कि हमारी जो कार्यवाही रुक गई है इस प्रस्ताव के कारण, स्थगन के कारण, वो हम एक दिन बाद, दो दिन बाद, एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद, क्योंकि सेशन तो आपका तीन तीन चार चार महीने चलता है, या एक महीने बाद हम इस पर फिर से क्या करेंगे, बैठक करेंगे इतनी तारीख को, और उस पर फिर आगे डिस्कशन आपका बढ़ेगा। तो इसे आपने बोल दिया स्थगन प्रस्ताव। बट यही चीज अगर स्पीकर एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद ना बताएं तो वो क्या कहलाएगा, अनिश्चित काल के लिए स्थगित। बात आई समझ में? स्पीकर ने यदि बता दिया कि हम बैठक किस डेट को करेंगे, कितने समय बाद करेंगे, तो वो हो गया स्थगन। स्पीकर ने नहीं बताया कि अगली बैठक कब होने वाली, तो उसे क्या बोला जाएगा, अनिश्चित काल के लिए स्थगन। आगे वाली स्लाइड में है, इसे एक असामान्य यंत्र के रूप में माना जाता है क्योंकि यह सदन के नियमित कार्य को बाधित कर देता है, क्योंकि इसमें सरकार के खिलाफ निंदा का एक तत्व शामिल है। rajyasabha इस प्रक्रिया का प्रयोग करने के लिए अधिकृत नहीं है, क्योंकि अभी हमने देखा कि स्थगन प्रस्ताव केवल किस में लाया जाता है, loksabha में लाया जाता है, rajyasabha में नहीं। कितने मेंबर्स की स्वीकृति अनिवार्य है? पचास मेंबर्स की। कौन इसे खारिज कर सकता है? loksabha अध्यक्ष इसे खारिज कर सकता है, और loksabha अध्यक्ष उस खारिज करने का कारण बताने के लिए बाध्यकारी नहीं है। स्थगन प्रस्ताव पर बहस में कम से कम दो घंटे और तीस मिनट लगने चाहिए। अब ये तो कहने की बातें हैं, कम भी लग जाता है, ज्यादा भी लग जाता है। ये हो गया स्थगन प्रस्ताव। इसके बाद दूसरा आता है आपका क्या, अनिश्चित काल के लिए स्थगन, जो हमने अभी देखा कि यदि इसके लिए एक अनिश्चित अवधि के लिए संसदीय सत्र को क्या कहता है, रोकने का काम कर देता है। अनिश्चित मतलब यदि मैं आपसे बोलूं कल आपकी कक्षा का अवकाश है, इसका मतलब आपको पता है कि आपको कक्षा कब से आना है, परसों से कक्षा आना है। और मैंने यदि बोला अनिश्चित काल के लिए आपकी कक्षाओं का अवकाश किया जाता है, इसका मतलब कि जब कक्षा फिर से लगाई जाएगी तो आपको सूचित किया जाएगा, कोई डेट आपको बताई नहीं गई है। अनिश्चित काल के लिए स्थगन तब होता है जब सदन को बिना किसी तिथि के पुनः बुलाने के लिए स्थगित कर दिया जाता है। सदन के पीठासीन मतलब हमारे अध्यक्ष कौन है अभी आपके अध्यक्ष loksabha के? ओम बिरला है, ठीक है। और rajyasabha के सभापति कौन है? जो आपके उपराष्ट्रपति हैं। कौन है आपके उपराष्ट्रपति? जगदीश धन सर ने धन, देखा है आपने उनको, दोनों के चेहरे देखे हैं ना। सदन के पीठासीन अधिकारी के पास स्थगन के साथ साथ अनिश्चित काल तक स्थगन करने का भी, मैंने अभी आपको बताया जो स्थगन प्रस्ताव आता है वो एक्सेप्ट करने का अधिकार किसके पास है? loksabha स्पीकर के पास। तो loksabha स्पीकर ने उसको स्थगित कर दिया और बोला बैठक दो दिन बाद होगी इस विषय पर, तो ये हो गया स्थगन प्रस्ताव। loksabha स्पीकर ने स्थगित कर दिया और बोल दिया बैठक बताई जाएगी कब होगी, तो उसको क्या बोल दिया हमने? अनिश्चित काल के लिए। आमतौर पर सदन के अनिश्चित काल के लिए स्थगित होने के बाद राष्ट्रपति इसे कुछ ही दिनों में स्थगित कर देते हैं। अब एक चीज समझना आप, यहां पर राष्ट्रपति के बुलाने पर सत्र बैठता है, पर जब loksabha स्पीकर उसे स्थगित कर देते हैं तो स्थगित करने का अधिकार पहले किसके पास आया? ध्यान से समझना, किसके पास? देखो एक बात हम बहुत अच्छे से जानते हैं, जो नहीं जानते मैं बता देता हूं कि राज राष्ट्रपति आपकी loksabha को भंग कर सकते हैं, ठीक है। हम राष्ट्रपति को डिटेल में पढ़ेंगे तब मैं आपको सारी चीजें ये बताऊंगा। पर यदि loksabha स्पीकर ने सदन को क्या किया है, स्थगित किया है, तो उसके बाद एक नोटिस बोल सकते हो आप जारी, फिर कौन करता है लिखित रूप पर? राष्ट्रपति की loksabha को स्थगित कर दिया गया है। किसके करने के बाद? loksabha स्पीकर ने स्थगित किया और उसके बाद सूचित किसने किया? राष्ट्रपति ने सूचित किया। सदन के अनिश्चित काल के लिए स्थगित होने के बाद अध्यक्ष या पीठासीन किसी भी समय सदन की बैठक बुलाने का अधिकार रखते हैं। अब देखो आज उन्होंने बोला अनिश्चित काल के लिए, हो सकता है तीन दिन बाद फिर से बुला ले, हो सकता है एक हफ्ते बाद फिर से बुला ले, तिथि बस तो नहीं बताई है ना। बुलाने का अधिकार अभी भी किसके पास है? अध्यक्ष के पास बुलाने का अधिकार है। और सत्र आरंभ करने के लिए कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाते हैं। चीजें क्लियर हो रही हैं? तो ये हो गया आपका अनिश्चित काल के लिए स्थगन। इसे बोलते हैं एडजर्नमेंट सिने डाई, साइन डाई मत पढ़ना। सत्रावसान, प्रोरोगेशन। सत्रावसान नाम से क्लियर है, सत्र को क्या किया जा रहा है? जब बजट सत्र समाप्त हुआ तो उसको बोला गया सत्रावसान, जब शीतकालीन सत्र समाप्त हुआ तो उसको बोला सत्रावसान, जब कौन सा मानसून सत्र समाप्त हुआ तो उसे बोला गया, क्यों मेरे श-, मेरे मुंह चलेगा, शब्द चलेंगे तभी बोल पाओगे क्या? जब एक सत्र का काम समाप्त हो जाता है तो loksabha के अध्यक्ष या rajyasabha के सभापति सदन को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर देते हैं। इसे बोला जाता है सत्रावसान। पर याद रखना, स्थगन प्रस्ताव केवल किसमें आता है? तो ये स्थगित में मत कंफ्यूज हो जाना आप लोग। यहाँ पे तो काम कंप्लीट हो गया ना, छुट्टियां छुट्टियां लगने जा रही हैं। अरे हमारे जो लोग हैं मेंबर्स, उनको अपने क्षेत्रों में भी तो काम करना है, सिर्फ संसद भवन में थोड़ी बैठ के बातचीत करते रहेंगे। कुछ दिनों के भीतर राष्ट्रपति सत्र के सत्रावसान की अधिसूचना को घोषित कर देते हैं। अब आप एक चीज समझ रहे हैं, जब सदन का सत्र, ये सदन को जब स्थगित किया गया था तो वो किया स्पीकर ने, फिर सूचित किसने किया? सेम एज यहां पर जैसे ही सत्रावसान हुआ तो पहले सत्रावसान किसने किया? स्पीकर या सभापति ने, और सूचित किसने किया? पर जब सत्रावसान होगा तो बुलाएगा कौन सबको? राष्ट्रपति। पर जब स्थगित किया जाता है तो किसी अन्य तिथि पर पुनः बैठक बुलाने के लिए कौन बुलाएगा? समझ में आया? चलो ठीक है। राष्ट्रपति के पास सत्र के दौरान सदन का सत्रावसान करने का अधिकार है। इसे वही चीज बोला कि वो चाहे तो राष्ट्रपति अधिकार रखता है कि सत्रावसान कर सकता है, मतलब बीच में ही सत्र को खत्म कर सकता है, क्योंकि राष्ट्रपति के पास इतनी पावर तो है। इसका स, इसका सदन के समक्ष किसी भी मौजूदा बिल या अन्य मदों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है, क्योंकि जब अगला सत्र बैठेगा तो चर्चाएं फिर से शुरू हो जाएंगी। तो जो बिल इस सत्र में पास नहीं हुआ, बोला जाता है ना सत्र समाप्त हो गया पर बिल पास नहीं हो पाया, तो उस बिल को अब कब पेश किया जाएगा? नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें पेश किया जाएगा। तो ये चीज हो गई सत्रावसान। तो हमने स्थगन देखा, फिर हमने देखा अनिश्चित काल के लिए स्थगन, फिर हमने देखा सत्रावसान। हमें ये पता चला कि स्थगन जब किया जाता है तो कितने मेंबर का समर्थन चाहिए? 50 लोगों का चाहिए। फिर भी अंतिम स्वीकृति कौन देते हैं? loksabha स्पीकर एक्सेप्ट कर सकते हैं, और अगर एक्सेप्ट नहीं किया तो कारण बताने के लिए बाध्यकारी नहीं है। चलिए आगे देखते हैं प्रश्नकाल, ठीक है, क्वेश्चन आवर। कितने प्रकार के प्रश्न होते हैं? देखो प्रश्न होते हैं मेनली तीन ही प्रकार के, ठीक है, आप चार बोल सकते हैं, जिसे आप क्या बोलते हैं, जो गैर सरकारी सदस्यों से पूछे जाते हैं, बट प्रश्न वो कभी नहीं होता, बहुत कम होता है, क्योंकि अक्सर सवाल पूछे जाते हैं जो कैबिनेट में बैठे होते हैं मेंबर्स, ठीक है। अब प्रश्नकाल बहुत ही ज्यादा आसान है, नाम से क्लियर है, प्रश्नकाल, क्वेश्चन आवर, मतलब क्या पूछा जाएगा, है ना। यदि मैं आपसे अभी बोलूं कि आपका प्रश्नकाल शुरू होता है तो आप लोग मेरे ऊपर सवालों की बौछार शुरू कर दोगे, इसे प्रश्नकाल होता है। पर मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा आपके सारे सवाल। वैसे यहाँ पर भी सभी के सवाल एक्सेप्ट नहीं किए जाते, क्योंकि उसके लिए कुछ नियम कानून बनाए गए हैं, कुछ शर्तें बनाई गई हैं, है ना। तो मेनली तीन प्रकार के आपके सवाल होते हैं, स्टार्ट क्वेश्चंस, अनस्टार्ट क्वेश्चंस और शॉर्ट टर्म क्वेश्चंस, मतलब तारांकित प्रश्न, अतारांकित प्रश्न और लघु सूचना प्रश्न। तारांकित मतलब स्टार लगा है, अतारांकित मतलब स्टार नहीं लगा है, ठीक है। देखो प्रश्नकाल संसदीय सत्र का पहला घंटा है, जिससे हम बोल सकते हैं 11 बजे से लेकर 12 बजे तक। 11 बजे से कार्रवाई शुरू होती है आपकी सदन की, जिसके दौरान सदस्य प्रश्न पूछते हैं और सामान्यतः उत्तर कौन देता है? मंत्री उत्तर देते हैं, ठीक है। सदन के नियमों में प्रक्रिया का प्रावधान शामिल है, इसमें जनता से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पूछा जाता है। प्रश्न तीन प्रकार के होते हैं, तारांकित, अतारांकित और लघु सूचना। ये ऐसे प्रश्न होते हैं जिनका उत्तर शीघ्रता से शीघ्रता से देना होता है, ठीक है। अब शीघ्रता क्या होती है देखो, पहला होता है स्टार्ड क्वेश्चंस। स्टार्ड क्वेश्चन क्या होते हैं? स्टार्ड क्वेश्चन यानी तारांकित प्रश्न के लिए एक मौखिक उत्तर। अब ये मेनली चीज है जो हमें याद रखनी है। एक आंसर होता है अपने मुंह से देना, जवाब देना तुरंत, उसे बोलते हैं मौखिक। और एक होता है रिटर्न तौर पर देना, उसे बोलते हैं लिखित। यदि आपसे पूछा जाए तारांकित प्रश्न जब पूछे जाते हैं स्टार्ड क्वेश्चंस, तो उसमें जवाब कैसे दिया जाता है? मौखिक रूप से दिया जाता है। और ये जो मौखिक रूप से आवश्यक दिया जाता है, इसमें पूरक प्रश्न पूछे। अच्छा, ये पूरक प्रश्न सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस क्या होता है ये? यदि देखो आपने मुझसे पूछा एक क्वेश्चन, मैंने उसका मौखिक जवाब दिया, आप पूर्ण रूप से उससे क्या नहीं है, क्या नहीं है, संतुष्ट नहीं है, तो आप मुझसे एक और सवाल उस पर, और मैं फिर से उसका जवाब आपको दे सकता हूं अगर मेरी इच्छा है तो, वरना चुपचाप ऐसे नहीं बोल सकते ना सदन में, ठीक है। पंद्रह दिनों की पूर्व सूचना पर पूछे जा सकते हैं और अधिकतम कितने प्रश्न? बीस प्रश्न ही पूछे जा सकते हैं, बीस से अधिक नहीं। एक मंत्री बेचारा कितने जवाब देगा, समझ रहे हो ना। चलो एक मंत्री नहीं, तो अगर आप बीस प्रश्न पूछोगे या बीस से ज्यादा पूछोगे, क्योंकि जवाब कैसे देना है, मौखिक, मतलब इंस्टेंटली तुरंत देने हैं इसके जवाब। तो सदन की कार्रवाई यदि प्रश्नार्थ देखा जाए तो कितने समय का है, है ना। हो सकता है दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन ही में पूरा एक घंटा खत्म हो जाए। हालांकि ये अध्यक्ष निश्चित करते हैं कि वो कितना समय देंगे। सही मायने पे एक व्यक्ति को तीन मिनट का समय निर्धारित किया गया है कि तीन मिनट ही आपको मिलेंगे बोलने के लिए। पर आपको पता है ना, स्पीकर सर स्पीकर सर दो मिनट और स्पीकर सर, है ना। अब स्पीकर सर तो परेशान हो जाते हैं ना, तो बोलते रहते हैं, बैठ जाइए बैठ जाइए बैठ जाइए, सुनते ही नहीं है किसी की। स्पीकर सर के पास रखा रहना चाहिए यहाँ पे कुछ मारने के लिए, बोला ना बैठ, है ना। इसके बाद होता है अतारांकित प्रश्न, जिसे हम बोलते हैं अनस्टार्ड क्वेश्चंस। इसके लिए लिखित उत्तर की आवश्यकता होती है, यानी रिटर्न तौर पर दिया जाएगा, और इसमें पूरक प्रश्न नहीं हो सकते। आपने हमसे पूछा हमारे पिताजी का नाम, हमने आपको अपने पिताजी का नाम लिख कर दे दिया, बात खत्म, ठीक है। अब आगे हमें माताजी का नाम पूछने की आपको आवश्यकता नहीं है, यानी केवल आपको एक बार लिखित उत्तर मिलेगा, उसके बाद उस पर कोई पूरक प्रश्न नहीं होंगे। इसमें भी कितने दिनों की पूर्व सूचना?
और ये 230 से अधिक नहीं पूछे जा सकते। ये इतने सारे क्यों पूछे जा रहे हैं? क्योंकि ये लिखित तौर पर है। आपको क्या करना होता है मैं बता दे रहा हूं, 15 दिन की पूर्व सूचना है ये। अब मान के चलते हैं कि एक रेल दुर्घटना होगी, ठीक है, रेल मंत्री हमारे कौन है अभी? श्री अश्विनी वैष्णव है, हैं। 15 दिनों पहले अश्विनी वैष्णव जी के पास एक प्रश्न पहुंचता है रेलवे से संबंधित कि वो जो दुर्घटना हुई थी उसमें रेलवे किस प्रकार से दोषी है या नहीं है, या किस प्रकार से कार्यों में क्या की गई, थोड़ी क्या बरती गई, लापरवाही बरती गई, जिस वजह से ये दुर्घटना हुई। तो 15 दिनों का समय है लिखित तौर पर सबमिट करने के लिए। तो ऐसे बहुत सारे सवालों को, और अगर मौखिक रूप पर आंसर देना होता है तो अश्विनी वैष्णव जी खड़े होकर उसका जवाब देंगे या कुछ सफाई पेश करेंगे, है ना। तो अगर आपको 20 से ज्यादा पूछने का समय दिया गया तो सदन की कार्यवाही बहुत लंबी चल सकती है, और लिखित तौर पर 230 प्रश्नों का जवाब दिया जा सकता है, क्योंकि 15 दिनों में इन सवालों को तैयार करके केवल देना है और उस पर कोई पूरा प्रश्न तो आपसे पूछे जाने वाले हैं नहीं, ठीक है। तीसरे प्रश्न होते हैं short term questions. Short term यानी लघु सूचना, मतलब जिन्हें पूछने के लिए 10 दिन से भी कम सूचना दी गई है। कितनी? या वह होता है जिसे 10 दिनों से कम समय का नोटिस देकर पूछा जाता है। इसका उत्तर कैसे दिया जाता है? मौखिक रूप पर दिया जाता है। क्लियर है? पहला हमने देखा स्टार्ट क्वेश्चंस, मौखिक या लिखित? मौखिक। पूरक प्रश्न, अधिकतम कितने दिनों का पूर्व नोटिस? 15 दिनों का पूर्व नोटिस। दूसरे प्रश्न, अतारांकित प्रश्न, कितने दिनों का पूर्व नोटिस? अधिकतम कितने? लिखित या मौखिक? पूरक प्रश्न। तीसरे प्रकार का, लिखित या मौखिक? मौखिक। कितने दिनों की पूर्व सूचना? कितना? अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पे बोला गया और हमें कुछ अर्जेंटली पूछना है, ठीक है, हम 10 दिन की पूर्व सूचना नहीं दे पाए, या फिर कुछ ऐसा विषय आ गया है देश में, मुद्दा आ गया जिसका सवाल पूछना बहुत ही जरूरी है और जायज है, तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? लघु सूचना तो 10 दिन से कम समय देता है, बस सूचना तो देनी पड़ेगी। मेरा कहना है मैं सदन में खड़ा हूं ना, मेरा आज सुबह घर आते आते मन हुआ है सवाल पूछने का, या कुछ ऐसी घटना हुई आखिरी दिन की मुझे सवाल पूछना पड़ गया, फिर सूचना तो मैंने दी, दी ही नहीं, दी ही नहीं मैंने सूचना, तो क्या करूं अब मैं? फिर 12 बज के शुरू होता है आपका क्या, शून्य काल की, जिसको जो पूछना है पूरी दिलेरी से पूछो, ऐसा नहीं होता है ना। अब तो इतना व्यवस्थित हो गया है कि शून्य काल में जो सम, सवाल आपसे पूछते हैं उसकी भी लिस्ट स्पीकर अपने पास रखते हैं, और किसके बाद किसका नंबर लगेगा ये कौन डिसाइड करता है? अब स्पीकर डिसाइड करते हैं। देखो स्पीकर किसी को भी बोलने से रोक सकते हैं, किसी की भी समय सीमा निर्धारित कर सकते हैं, ठीक है। और जवाब देना है सामने वाले को या नहीं देना है, या इन्हें सवाल पूछने का मौका देना है या नहीं, ये सब कौन डिसाइड करता है? तभी तो वो अध्यक्ष है ना। अध्यक्ष का मतलब क्या होता है? अपने सदस्यों को हैंडल करना, संभालना और कार्यवाही को सच, सुचालित रूप से संचालित करना।
अब शून्यकाल में क्या होता है, शून्यकाल एक अनौपचारिक साधन है, है ना, अनौपचारिक साधन है जिसका उपयोग संसद सदस्य बिना किसी पूर्व सूचना के समस्याओं को उठाने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि यह प्रक्रिया के नियमों में सूचीबद्ध। शून्यकाल एक ऐसा साधन है जो कहीं भी रिटर्न तौर पर है ही नहीं, कोई नियमों में ये बंधा हुआ है ही नहीं, ये तो बस अनौपचारिक तौर पर, अनौपचारिक मतलब अनऑफिशियल तौर पर मान लिया गया और एक्सेप्ट कर लिया गया, इसलिए मनाया जाता है। यह प्रश्नकाल के तुरंत बाद शुरू होता है और दिन की कार्यसूची अर्थात सदन का सामान्य कार्य पूरा होने तक जारी रहता है। इसके बाद आपका कौन सा ब्रेक हो जाता है? लंच ब्रेक हो जाता है। यानी शून्यकाल, प्रश्नकाल और कार्यसूची के बीच का समय का अंतर है। ये 1962 से चल रहा है। देखो शून्यकाल एक्चुअल में क्या होता है कि अगर कुछ हुआ है या जनता से संबंधित कोई मुद्दा है जो जिसकी कोई पूर्व सूचना नहीं दी गई दी गई है, उससे आपको खड़े होकर सीधे उस संबंधित मंत्री से पूछना है, तो आप क्या कर सकते हो, पूछ सकते हो। अब क्या होता है कि आपको शून्यकाल पूछना है, यदि शून्यकाल में, तो आपको अपना नाम किसके पास देना होगा, स्पीकर। फिर स्पीकर आपका नाम लेंगे कि हाँ जी आप कुछ पूछने वाले थे, आपको कुछ पूछना था, तो आप खड़े होकर संबंधित मंत्री से पूछ सकते हैं और संबंधित मंत्री खड़े होकर उसका जवाब दे सकते हैं। अब एक चीज और समझना, मान लो कोई ऐसा प्रश्न पूछा गया है, या मान लो कि जो प्रश्न पूछा गया था वो तारांकित हो, अतारांकित हो, शॉर्ट टर्म हो या फिर शून्यकाल वाला प्रश्न हो, उससे सामने वाले व्यक्ति हैं उनके द्वारा पूछा गया सवाल संबंधित नहीं होता है, है ना, या उस सवाल का जवाब देने के लिए संबंधित मंत्री पूरी तरीके से उस पर उत्तर पर क्या नहीं उतर पाए हैं। आज शब्द क्यों अटक रहे हैं, <laughs> संतुष्ट नहीं हो पाए, आज शब्द फंस रहे हैं, लगता है गले से ऊपर, जिह्वा से ऊपर नहीं आ पा रहे। क्या हुआ, मान लो कि इन्होंने उत्तर दिया किसको, संबंधित व्यक्ति को जिन्होंने सवाल पूछा, परंतु वो उस जवाब से संबंध, उत-, संतुष्ट, संतुष्ट नहीं है, या फिर वो पूरा जवाब देने में असमर्थ थे। ऐसी स्थिति में जो आपके संबंधित मंत्री हैं जो जवाब दे रहे हैं, वो ये कहते हैं कि अभी मैं इसका पूरा जवाब देने में या ये डेटा प्रोवाइड कराने में सक्षम नहीं हूं, परंतु मैं जल्द से जल्द सदन के समक्ष इसे प्रस्तुत कर दूंगा। अच्छा, ऐसा नहीं होता कि उन्होंने बोला और भूल गए, सदन ऐसे नहीं चलता। सदन की जो समितियां हैं, है ना, वो इस चीज को निश्चित करेंगी कि वो जो मंत्री ने बोला था कि हम प्रोवाइड करेंगे वो प्रोवाइड अब तक किया गया है या नहीं। तो यदि आपने वादा किया है सदन में खड़े होकर कि मैं प्रॉमिस करता हूं, तो उस प्रॉमिस को आपको निभाना पड़ेगा, उस चीज को प्रस्तुत करना पड़ेगा। तो एक चीज बताओ, लिखित तौर पर यदि मुझे जवाब देना हो तो कौन से प्रश्नों के जवाब दूंगा मैं? अतारांकित। अच्छा, मौखिक तौर पर देना हो तो ऐसे कौन से दो प्रश्न हैं जिसमें कम से कम पंद्रह दिनों की पूर्व सूचना अनिवार्य है?
ऐसे कौन से प्रश्न हैं जिसमें दस दिनों से भी कम समय पर सवाल पूछे जा सकते हैं? कौन से? शॉर्ट टर्म, ठीक है। अधिकतम कितने तारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? अधिकतम कितने अतारांकित प्रश्न पूछे जा सकते हैं? और ऐसे सवाल जिसकी कोई पूर्व सूचना नहीं दी गई कब पूछे जा सकते हैं? जीरो आवर मतलब शून्य काल में पूछे जा सकते हैं। सदन की कार्रवाई इमेजिन कर पा रहे हो आप? सभी लोग बैठे हुए हैं, कोई अतारांकित पूछ रहा है, कोई तारांकित पूछ रहा है। जो लिखित है तो आंसर भी उसका लिखित जाता है। अब लिखित से अगर वो नहीं है संतुष्ट तो फिर वो उसके ऊपर फिर से एक सवाल लिखित तौर पर नहीं पर मौखिक रूप पर चाहे तो पंद्रह दिन की कार्यवाही के बाद पूछ सकते हैं, मतलब पूर्व सूचना के बाद पूछ सकते हैं। इसके बाद आपका आता है पॉइंट ऑफ ऑर्डर, व्यवस्था का प्रश्न। नाम ही से क्लियर है क्या? कोई पढ़कर आया व्यवस्था का प्रश्न पॉइंट ऑफ ऑर्डर कि पहली बार सुना? इस दानव का नाम जानते हो इसको? देखो, जब सदन की कार्यवाही की प्रक्रिया के मानक मानदंडों का पालन नहीं करा जाता तो कोई सदस्य व्यवस्था का मुद्दा उठा सकता है। होता क्या है, कोई मंत्री हैं जो जवाब दे रहे हैं या किसी पक्ष को रख रहे हैं, तो कोई भी विपक्ष में बैठा व्यक्ति तुरंत खड़े होकर क्या कर सकता है, इस पॉइंट, उसको बस इतना बोलना होगा खड़े होकर क्या, पॉइंट ऑफ ऑर्डर, है ना। इस ये सिस्टम यही चलता है। मान लो सदन की कार्यवाही चल रही है, कुछ चल रहा है या कुछ बिल पेश किया जा रहा है, सडन एक व्यक्ति खड़े होते हैं और बोलते हैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर। अब सामने कौन बैठे हैं? स्पीकर। अब स्पीकर बोलेंगे रुक जाइए थोड़ी देर, वो स्पीकर, स्पीकर का डिसीजन है कि तुरंत बोलने देना है। अगर तुरंत बोलने नहीं देना है तो कुछ समय का आप क्या विश्राम कीजिए, इसके बाद आपकी बात को सुना जाएगा कि ऐसा कौन सा बिंदु था जिसने व्यवस्था का क्या किया है, उल्लंघन किया है। अब एक चीज है, वो जो व्यक्ति खड़े हुए हैं उनके पास एकदम वैलिड रीजन होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने बीच में खड़े होकर क्या बोला, पॉइंट ऑफ ऑर्डर। क्लास में ही बोला जाता है ना, बेतुका सवाल नहीं बीच में क्लास को रोककर। बस ऐसे ही कुछ लोग होते हैं बेतुका सवाल करने के लिए, उसको रोकने के लिए, या प्रश्नकाल के समय नहीं उठाया जा सकता। जरूरी है ना लोगों को बताना, वरना हर थोड़ी देर में हमारे यहाँ तो आप जानते हो ना, कभी जब मान लो या सत्तारूढ़ पार्टी कोई देश हित में कोई ऐसा कार्य करने जा रही होती है जिससे जनता का उसे भारी समर्थन प्राप्त हो, तो उसमें भी विपक्ष क्या करता है, रोक लगाने की कोशिश करता है, डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है, क्योंकि उन्हें भी तो अपना रोटी सेकना है, सेकना है कि नहीं सेकना है। यह सदन के नियमों या samvidhan के ऐसे हिस्सों की व्याख्या या निष्पादन से संबंधित होना चाहिए जो सदन के संचालन को नियंत्रित करते हैं और इसे अध्यक्ष के संज्ञान में लाकर मामला उठाना चाहिए। उन्होंने ये बोला कि देखो, सदन के संचालन के नियंत्रण से संबंधित नियम या samvidhan में लिखी बात का जब उल्लंघन होगा तो आपको किसके समक्ष लाना है ये मामला, अध्यक्ष के संज्ञान में लाना है कि अध्यक्ष जी देखिए हमारी प्रक्रिया इस प्रकार से चलती है, यहाँ पर क्या किया गया है, उस चीज का उल्लंघन किया गया है, मतलब यहाँ पर व्यवस्था को बिगाड़ने का कार्य किया गया है। सरकार पर नियंत्रण रखने के लिए विपक्ष के सदस्य द्वारा अक्सर व्यवस्था का मुद्दा बनाया जाता है। ये अच्छी चीज है, क्यों? क्योंकि अगर सदन की कार्यवाही सरकार जो सत्तारूढ़ पार्टी वो अपने मन से चलाने लगेगी और अगर ये पावर नहीं होगी तो किसकी मोनोपोली हो सकती है, या कौन व्यवस्था को बिगाड़ सकता है? सत्तारूढ़ दल उस व्यवस्था को बिगाड़ सकता है। और इसे यह एक असामान्य तकनीक है क्योंकि यह सदन में कार्यवाही को निलंबित भी कर सकती है। अगर अध्यक्ष ने इस चीज को पहचान लिया कि हाँ व्यवस्था का उल्लंघन हुआ है, तो उस समय सदन की वो कार्यवाही को क्या किया जा सकता है? निलंबित। आप समझो कितना इंपॉर्टेंट है ये चीज, है ना। ऐसे कोई भी खड़े होकर नहीं बोल सकता point of order, point of order, है ना। अगर आप पॉइंट ऑफ ऑर्डर बोल रहे हो तो आपके पास वैलिड रीजन होना चाहिए कि सदन की कार्यवाही चल रही थी, आपने बीच में रोका क्यों। और अगर आपने संज्ञान में ला दिया किसके, अध्यक्ष के, कि यहाँ पर व्यवस्था का गलत उपयोग या गलत तरीके से की जा रही है, तो उसको क्या किया जा सकता है? सत्र को निलंबित किया जा सकता है या कार्यवाही को निलंबित किया जा सकता है। या सदन के नियमों की व्याख्या या सुदृढ़ीकरण या संविधान के ऐसे प्रावधानों से संबंधित होना चाहिए। वही चीज है, सेम पॉइंट रिपीट हो गया। प्रस्तुतकर्ता को प्रस्तुत प्रश्न के बारे में पता होना चाहिए। वही चीज है ना, जिसने ये प्रश्न उठाया है उसको पता होना चाहिए कि उसने किस विषय पर उठाया है और ऐसी कौन सा पॉइंट है जिसके उल्लंघन की बात ये कर रहे हैं। हमारे यहाँ ऐसे बहुत से सदस्य हैं, ऐसा मत सोचो ये बात क्यों लिखी है, हमारे यहाँ बहुत एक से एक सदस्य हैं, कुछ भी बात कर देते खड़े होकर, है ना, कुछ भी बेतुकी बात कर देंगे। आपको अपने आप में बिल्कुल आपत्तिजनक या असम्मान की दृष्टि से आप खुद को देखोगे कि क्यों मैंने वोट दे दिया इनको, है ना, ये हमारे नेतृत्व करते हैं, इनसे बेहतर तो शायद हम कुछ कर सकते थे। व्यवस्था का प्रश्न उचित है या नहीं, ये अंतिम निर्णय किसका है? अध्यक्ष का। वरना वो अध्यक्ष के पास कुछ रखा हुआ है, मैंने बताया अभी, वो क्या करेंगे? बैठ जाइए, ठीक है। पॉइंट ऑफ ऑर्डर लेना है या नहीं कौन डिसाइड करेगा? तुरंत लेना है या थोड़ी प्रतीक्षा के बाद उसे समय देना, ये कौन डिसाइड करेगा? और पॉइंट ऑफ ऑर्डर का पावर का जो यूज कर रहा है उसे विशेष तौर पर पता होना चाहिए कि वो किस प्रश्न पर बात कर रहे हैं, ठीक है। यानी किसी भी प्रकार की कार्य प्रणाली, नियम, शर्तों या संविधान में लिखी हुई संसदीय प्रणाली का क्या नहीं होना चाहिए, उल्लंघन नहीं होना चाहिए। पॉइंट ऑफ ऑर्डर अब यूट्यूब में देखोगे आपको बहुत से मिनिस्टर्स के ये वीडियो मिल जाएंगे पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठाते हुए, ठीक है। निर्गामी सत्र, लेम डक सेशन। निर्गामी सत्र नई loksabha के निर्वाचित होने के बाद पुरानी loksabha का अंतिम सत्र होता है। आपको शायद पता ना हो कि जब loksabha का सत्र समाप्त होता है जैसे अभी 2019 में हुआ था, ठीक है, 2019 में बीजेपी की गवर्नमेंट, 2019 से 2014 से 2019 तक किसकी गवर्नमेंट थी? बीजेपी की गवर्नमेंट थी। 2019 के बाद फिर से किसकी गवर्नमेंट आई? फिर से बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं बोल सकते कि ये हम तो पावर में थे, हम फिर से जाके सदन में बैठ जाएंगे। आपको अब यहाँ पर बीच में जाना पड़ेगा किसके पास? राष्ट्रपति के पास, ये कह एक नोटिस लेकर कि अब आप loksabha को क्या कर दीजिए, भंग कर दीजिए, क्योंकि हमें नई loksabha का क्या करना है, गठन करना है। और नई loksabha का गठन का जब परमिशन आपको राष्ट्रपति दे देंगे, मतलब पुरानी loksabha को क्या कर देंगे, भंग कर देंगे, उसके बाद आप अपनी नई loksabha के सत्र को आरंभ कर सकते हैं संसद में बैठकर। निर्गामी सत्र क्या होता है? जो नई loksabha के निर्वाचित होने के बाद जो पुरानी loksabha का सत्र समाप्त होता है, है ना, ये नई loksabha निर्वाचित हुई तो सत्र किसका समाप्त हो गया? पुरानी loksabha का, तो इसे बोला जाता है निर्गामी सत्र। और वो व्यक्ति जो अब तक यहां सदस्य थे, सांसद, सांसद बोलते हैं ना, जो यहां हार गए, यहां दोबारा पहुंच नहीं पाए, उन्हें बोला जाता है लेम डक। क्या बोला जाता है? Lame duck. क्रिकेट में भी डक वर्ड का यूज किया जाता है, पता है ना, किसे किसे बोला जाता है? डकवर्थ रूल। वो लुइस डकवर्थ तो रूल अलग चीज है बेटा, जो जीरो में आउट हो जाता है ना उसको डक बोला जाता है, है ना। यहाँ भी आउट हो गए, अभी तक सांसद थे, फुल पावर, और यहाँ पर काम समाप्त, तो इन्हें बोला जाता है लेम डक। वर्तमान loksabha सांसद जो अगली loksabha के लिए फिर से चुनाव नहीं जीत पाए, उन्हें बोला जाता है लेम डक। और निर्गामी सत्र उससे बोला जाता है जब पुरानी loksabha समाप्त होती है और नई loksabha का गठन किया जाता है, ठीक है। तो ये जो पुरानी loksabha का अंतिम सत्र होता है इसे क्या बोलते हैं? निर्गामी सत्र या लेम डक सेशन। और लेम डक किसे कहा जाता है? जो इस नई loksabha में इलेक्शन को नहीं जीत पाए, मतलब पुनः संसद भवन में नहीं आ पाए, ठीक है। चलिए, गणपूर्ति, इससे तो बहुत फ्रेंडली हो गए हो आप लोग। कोरम है ना, कितने होने चाहिए कम से कम? एक बटे दस। चलो देख लेते हैं। कार्यवाही करने से पहले सदन में उपस्थित होने वाले सदस्यों की संख्या को क्या कहते हैं? गणपूर्ति। मतलब यदि ये loksabha है या rajyasabha है तो कार्यवाही करने से लिए हमें क्या चाहिए? यहाँ सदस्य चाहिए, और सदस्य की एक मिनिमम संख्या चाहिए। ऐसा नहीं कि पांच आ गए तो कार्यवाही शुरू, दस आ गए तो कार्यवाही शुरू, पंद्रह आ गए तो कार्यवाही शुरू। वो एक निश्चित है, एक बटे दस, टोटल मेंबर्स का एक बटे दस। यह पीठासीन अधिकारी सहित प्रत्येक सदन की कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा, एक बटे दस। यदि सदन से संबंधित कोई कार्य करना है तो loksabha में कम से कम कितने? पचपन सदस्य, और rajyasabha में कम से कम कितने? पच्चीस सदस्यों का उपस्थित होना अनिवार्य है, तभी कार्यवाही आगे बढ़ेगी। ये कोरम की अनिवार्यता को कब समाप्त किया गया था?
बयालीसवें में, और पुनः कब लागू कर दिया गया? चवालीसवें में, याद है ना। यदि सदन की बैठक के दौरान कोई गणपूर्ति नहीं होती है तो यह पीठासीन अधिकारी की जिम्मेदारी है कि वह बैठक को क्या कर दे, स्थगित या। अब पीठासीन पहुंच गए, अध्यक्ष महोदय पहुंच गए, अध्यक्ष महोदय देख रहे हैं कि आज तो कोई आया ही नहीं है, सिर्फ दस लोग बैठे हैं, तो अध्यक्ष महोदय कहेंगे कि आज बातचीत रहने देते हैं, कोई कार्यवाही रहने देते हैं, आज छुट्टी आप लोगों की, ठीक है, आज आप जा सकते हो घर। इस जो कार्यवाही है उसको स्थगित या निलंबित किया जाता है। ये अधिकार किसके पास है? ठीक है, इमेजिन कर लो गणपूर्ति वाली चीज है ना, कम लोग बैठे हुए हैं, अध्यक्ष महोदय ने सबको भगा दिया, ठीक है। इसके बाद आधे घंटे की चर्चा, हाफ एन आवर डिस्कशन, नाम से क्लियर है, शॉर्ट शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन यानी लघु अवधि चर्चा, होता सिर्फ वही है, नाम अलग अलग बदल दिए। देखो यह महत्वपूर्ण सार्वजनिक महत्व, अभी हमने देखा था कि जब आपसे जीरो आवर की बात हो रही थी, शून्यकाल की, वहां भी सेम चीज लिखी थी कि महत्वपूर्ण सार्वजनिक महत्व के मुद्दे को तुरंत उठाने के लिए क्या लाया जाता है, जीरो आवर में आप मतलब पूछ सकते हो दस दिन की किसी भी पूर्व सूचना के। स्थगन प्रस्ताव की जब बात हुई तब भी बोला गया था कि सदन की रूटीन कार्रवाई को तब रोका जा सकता है जब कोई बहुत महत्वपूर्ण सार्वजनिक महत्व का मुद्दा हो। सेम चीज यहां भी, या महत्वपूर्ण सार्वजनिक महत्व के विषय पर बहस करने के लिए जो बहुत चर्चा का विषय रहा है और जिसका उत्तर तथ्य के रूप में स्पष्ट किया जाना है, ऐसी बातचीत के लिए अध्यक्ष सप्ताह में कितने दिन, बस ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि हाफ एन आवर जो चर्चा होती है उसके लिए अध्यक्ष ने फिक्स रखे हैं कितने दिन, हफ्ते में या महीने में, हफ्ते में। यह काफी सार्वजनिक महत्व के विषय पर बहस करने के लिए है जो बहुत विवाद का विषय देश में उस समय चल रहा है और तथ्यों पर स्पष्टीकरण की आवश्यकता होती है, तब ये लाया जा सकता है। मान लो जैसे राफेल की बात करते हैं, ठीक है, राफेल को कितने में खरीदा गया, ये देश में मुद्दा चल रहा है, इससे छवि खराब हो रही है सरकार की या विपक्ष उन पर चढ़ा जा रहा है, तो विपक्ष को ये समय दिया जाएगा और तथ्यों के आधार पर आपको क्या पेश करना होगा, उस पर अपना उत्तर पेश करना होगा। सेम चीज होती है लघु अवधि चर्चा, इसे दो घंटे की बातचीत के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इस तरह की चर्चा के लिए समय सीमा कितनी है, दो घंटे। इसका भी नाम रख देते दो घंटे की चर्चा, जब इसका नाम इतना अच्छा रखा था आधे घंटे की चर्चा, तो यहां भी रख सकते थे ना, पर इसका नाम क्या रख दिया, लघु अवधि चर्चा। इसे तत्काल सार्वजनिक, वही चीज आ गई, तत्काल सार्वजनिक महत्व के मामले पर सांसदों द्वारा उठाया जा सकता है। स्पीकर ने इसके लिए सप्ताह में आधे घंटे की चर्चा के लिए, दो घंटे की चर्चा के लिए दो दिन फिक्स रखें। इसके लिए किसी औपचारिक प्रस्ताव या मतदान की आवश्यकता नहीं, आपको कोई पूर्व सूचना नहीं देना, आप सीधे पूछ सकते हो। कितने दिन दिए गए हैं, दो दिन। कितने घंटे दिए गए हैं, दो घंटे दिए गए हैं, ठीक है। आधे घंटे की चर्चा के लिए कितने दिन, और लघु अवधि चर्चा के लिए कितने दिन? लघु अवधि चर्चा को और किस नाम से जाना जाता है? दो घंटे की चर्चा। अविश्वास प्रस्ताव, कुछ याद आ रहा है? क्या करता है अविश्वास प्रस्ताव? कौन लेकर आता है, किसके प्रति लेकर आता है? विपक्ष लेकर आता है, या तो किसी मंत्री के अगेंस्ट या तो पूरी की पूरी। देखो अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि मंत्री परिषद संयुक्त रूप से loksabha के प्रति उत्तरदायी है यदि अविश्वास प्रस्ताव को loksabha द्वारा अनुमोदित किया जाता है। अच्छा ये बताओ, अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए कितने मेंबर? कम से कम 50 मेंबरों की समर्थन अनिवार्य है। तो मंत्री परिषद सदन में अपना विश्वास खो देती है और भंग हो जाती है। loksabha में स्वीकार होने के लिए उसे 50 सांसदों का समर्थन, और अगर ये अविश्वास प्रस्ताव यहाँ पारित हो जाता है तो वो अपना विश्वास खो देती है और मंत्रिमंडल को या उस व्यक्ति को क्या करना पड़ता है, अपने पद से इस्तीफा देना पड़ता है, है ना, अगर ये पारित हो गया तो। निंदा प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव कुछ नहीं है, हमें आपकी चीज अच्छी नहीं लगी, हमें आपका कार्य अच्छा नहीं लगा, हो गया क्या आपका निंदा प्रस्ताव। ऐसे एक मंत्री, मंत्रियों के ग्रुप्स या मंत्रियों की पूर्ण परिषद की ओर निर्देशित किया जा सकता है निंदा के रूप में, ठीक है। वैसे हर चीज में निंदा ही हो रही है। विशेष अधिकार प्रस्ताव, प्रिविलेज मोशन, विशेषाधिकार प्रस्ताव एक मंत्री के संसदीय विशेषाधिकार के उल्लंघन से संबंधित है। अब देखना, इसकी शुरुआत एक सदस्य द्वारा की जाती है जो मानता है कि किसी मंत्री ने किसी मामले में, अब आप मुझे एक चीज बताओ, मैंने एक सवाल पूछा आपसे, मुझे सवाल पूछने का अधिकार है, मैं विपक्ष में बैठा हूं, मैं आपसे तारांकित, अतारांकित या फिर शॉर्ट टर्म या शून्य काल में, कुल मिलाकर मैं आपसे सवाल पूछ सकता हूं। आप मंत्री हैं, आपको मुझे क्या देना होगा? यदि आप मुझे उस सवाल का गलत जवाब देते हैं, क्योंकि मैं एक सांसद हूं, इस सदन का एक मेंबर हूं, तो ये मेरा विशेष अधिकार है कि मुझे उत्तर एकदम सही मिलना चाहिए, है ना। और यदि आपने मुझे गलत उत्तर दिया है, मतलब आपने मेरे विशेष अधिकारों का क्या किया है, उल्लंघन किया है, तो उसी विशेष अधिकार प्रस्ताव की बात हो रही है। और जब उस व्यक्ति को ये निश्चित होता है या ये क्या लगता है, फील होता है कि मुझे गलत उत्तर दिया गया है, या फिर जब जांच होती है उस चीज की कि मुझे गलत आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या लाया जाता है उस व्यक्ति के द्वारा विशेष अधिकार प्रस्ताव। इसकी शुरुआत एक सदस्य द्वारा की जाती है जो मानता है कि किसी मंत्री ने किसी मामले से जानकारी छुपाकर या गलत या विकृत तथ्य प्रदान करके सदन या उसके एक या अधिक सदस्यों के विशेष अधिकारों का क्या किया है, उल्लंघन किया है। अच्छा, ये केवल तभी नहीं लाया जाएगा जब सवाल पूछा जाएगा। मान लो किसी मेंबर ने सदन के समक्ष गलत जानकारियों को क्या, क्या किया है, पेश किया है, तो भी मंत्री क्या ला सकते हैं, इसे ला सकते हैं कि इन्होंने सदन के सामने गलत तथ्य पेश किए और सभी के विशेष अधिकारों को क्या किया है, उल्लंघन किया है। इसका, इसका लक्ष्य संबंधित मंत्री की निंदा करना है। ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, कॉलिंग अटेंशन मोशन, यह एक सदस्य द्वारा संसद में तत्काल सार्वजनिक महत्व के मुद्दे पर एक मंत्री का ध्यान लाने, यानी जिससे संबंधित वो मुद्दा है, शिक्षा से संबंधित है तो शिक्षा मंत्री, रेल से संबंधित है तो रक्षा से संबंधित है तो गृह मामले से संबंधित है तो ध्यान लाने और उस मामले पर उससे एक आधिकारिक घोषणा की मांग करने के लिए लाया जाता है। यहां ध्यान आकर्षण किया जा रहा है केवल उस संबंधित मंत्री का। यह भारतीयों द्वारा आविष्कार की गई एक विधायी प्रक्रिया है जो 1954 से उपयोग की जा रही है। हालांकि शून्यकाल के विपरीत यह प्रक्रिया के नियमों से निर्दिष्ट है। शून्यकाल मैंने आपको बताया ना अनौपचारिक है, परंतु ये लिखी हुई एक नियम की क्या है, निर्दिष्ट है, क्योंकि ये नियमों में लिखा हुआ है कि आप ध्यान आकर्षण प्रस्ताव ला सकते हैं। किसके अगेंस्ट लाते हैं? किसी मंत्री के अगेंस्ट। धन्यवाद प्रस्ताव, ये मुझे लास्ट में रखना था क्लास एंड करते समय, है ना, आप लोग लाते मेरे प्रति धन्यवाद, ला देना अभी एंड करने वाले, ठीक है। यह वह प्रस्ताव है जिस पर राष्ट्रपति के अभिभाषण पर दोनों सदनों में पिछले वर्ष और अगले वर्ष के लिए सरकारी योजनाओं और कार्यक्रमों की रूपरेखा तैयार की जाती है। राष्ट्रपति अभिभाषण देते हैं, उस पर यह बोला जाता है कि दोनों सदनों में जो पिछले वर्ष, सत्तारूढ़ दल की बात हो रही है यहाँ पर, दोनों सदनों में पिछले वर्ष और अगले वर्ष के लिए जो सरकारी योजनाएं और कार्यक्रम है उनकी रूपरेखा तैयार होने की बात इसमें करी जाती है या सदन को बतलाई जाती है। अच्छा, इस प्रस्ताव को सदन में पारित होना चाहिए, नहीं तो सरकार की हार है ना। राष्ट्रपति एक तरीके से धन्यवाद बोलते हैं कि देखो आपने जो पिछले कार्य किए अच्छे कार्य किए और जो आने वाले कार्य करने वाले हैं वो भी अच्छे कार्य हैं। तो एक तरीके से राष्ट्रपति क्या कर रहे हैं, तारीफ ही कर रहे हैं ना। अगर ये नहीं आया, धन्यवाद नहीं आया, तो मतलब हर्ट हो जाएगी सत्तारूढ़ सरकार, ये उसका क्या माना जाएगा, हार। देखो सबको एप्रिसिएशन चाहिए, है ना। अगर किसी दोस्त ने इतनी सी भी मदद की है दूसरे दोस्त की तो उसको भी एप्रिसिएशन तो चाहिए, है ना। जमाना ही चले तो यहाँ तो देश चलाने की बात हो रही, तो वो चाहती है कि नहीं धन्यवाद प्रस्ताव। No day yet named motion, एक प्रस्ताव जिसे स्पीकर ने स्वीकार कर लिया है लेकिन विचार करने के लिए कोई समय निर्धारित नहीं किया है। देखो किस विषय पर चर्चा हो रही है ये कौन डिसाइड करते हैं, स्पीकर। स्पीकर के पास बहुत सारे विषय आते हैं कि आज हमें शिक्षा के इस मुद्दे पर बात करना है, आज हमें इस नए कानून पर काम करना है, आज हमें जनसंख्या के इस चीज पर चर्चा करनी है, आज हमें आतंकवाद के इस मुद्दे पर बात करना है। अब स्पीकर के पास तो फाइल रखी है, स्पीकर फिर डिसाइड करते हैं कि आज जो बात होगी आतंकवाद के ऊपर होगी, हाँ आप इससे संबंधित ये कुछ बताने वाले थे, संबंधित मंत्री ये बताएंगे। फिर जब शून्यकाल होगा तो शून्यकाल की गतिविधियां चलेंगी, प्रश्नकाल होगा तो प्रश्नकाल की गतिविधियां चलेंगी, और रूटीन उसके बाद होता है शून्यकाल। और आपका जो होता है क्या होता है, प्रश्नकाल, इसमें सवालों से संबंधित कार्रवाइयां की जाती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका नो डे येट मोशन।
नेम्ड मोशन। तो इनमें आपको कौन सा ऐसा प्रस्ताव है जो बिल्कुल समझ में नहीं आया कि ये मुश्किल था, ये बताओ। प्रश्न समझ में आ गए, तारांकित, अतारांकित और तीसरा कौन सा, शॉर्ट टर्म, क्लियर है। इसके बाद आपको धन्यवाद समझ में आ गया। इसके बाद आपको ध्यान आकर्षण, विशेष अधिकार, विशेष अधिकार से आपको याद हो जाना चाहिए यहाँ संसद के सदस्यों के विशेष अधिकार की बात हो रही है, मतलब गलत जानकारी को क्या किया गया है, पेश किया गया है। अविश्वास प्रस्ताव क्लियर है। निंदा प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव के बाद आधे घंटे की चर्चा कितने दिन, तीन दिन। लघु अवधि चर्चा को और क्या कहा जाता है, दो घंटे की चर्चा कितने दिन, दो दिन। गणपूर्ति क्लियर है, कितना, एक बटे दस। loksabha में, rajyasabha में पच्चीस। निर्गामी सत्र, जो पुरानी loksabha समाप्त हो रही है उसे क्या बोला जाता है, और जो सांसद अब जीत कर नहीं आ पाए उन्हें बोला जाता है, ठीक है। पॉइंट ऑफ ऑर्डर, खड़े होकर कब, जब व्यवस्था का उल्लंघन हुआ हो। शून्यकाल मैंने बताया बारह बजे से जो शुरू होता है आपका, जिसमें किसी भी पूर्व सूचना के क्या पूछे जा सकते हैं, बिना किसी पूर्व सूचना के प्रश्न को पूछा जा सकता है। फिर हमने प्रश्न के तीन प्रकार देखे। इसके बाद हमने सत्रावसान देखा, जो सत्र खत्म होता है। अच्छा, सत्र खत्म होने की जानकारी पहले कौन देता है, यानी सत्र खत्म कौन करता है, स्पीकर। फिर इसकी जानकारी या अधिसूचना कौन देते हैं, राष्ट्रपति देते हैं। सेम है, अनिश्चित काल के लिए स्थगन कौन करता है, अच्छा, स्थगन और अनिश्चित काल के लिए स्थगन दोनों ही स्पीकर करते हैं, और इसकी अधिसूचना कौन देते हैं, राष्ट्रपति देते हैं। हमने स्थगन प्रस्ताव देखा। स्थगन प्रस्ताव कम से कम कितने लोगों का समर्थन, पचास लोगों का समर्थन, और अंतिम निर्णय किसका, चाहे तो खारिज कर सकता है चाहे तो एक्सेप्ट कर सकता है। फिर हमने देखा समन जारी करना, बैठक बुलाना या सत्र के लिए सभी को कॉल करना कि आ जाइए सत्र शुरू करते हैं, कौन करता है, राष्ट्रपति करते हैं, जब भी राष्ट्रपति उचित समझे। और एक वर्ष में कितने सत्र होते हैं या सत्र कितने प्रकार के होते हैं, तीन, कौन कौन से। दूसरा, किस दो सत्रों के बीच कम से कम कितना डिफरेंस होना चाहिए, छह महीने से अधिक डिफरेंस नहीं होना चाहिए। और कम से कम कितने सत्र होना अनिवार्य है, दो सत्र होना अनिवार्य है। अब सदन से संबंधित कुछ और शब्दावलियां हैं जो मैं आपको कराऊंगा। फिलहाल जो कार्रवाइयां थी वो समझना जरूरी था, ये सारी चीजें समझ में आई अच्छे से। अब एक बार थोड़ा सा फ्रेंडली होकर रिवाइज बस कर लेना, फिर आप हमेशा याद रखोगे तारांकित अतारांकित। एटलीस्ट अब आपको जब आप सदन की कार्रवाई देखोगे तो आपको पता होगा कि ये क्या हो रहा है, है ना। अक्सर हमें पता ही नहीं होता कि सदन में कौन बोल रहा है, कौन बातचीत कर रहा है, ये किस अधिकार से खड़े होकर बात कर रहे हैं, क्या सभी भी कभी भी बोल सकते हैं, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। ये सारे डिसीजंस कौन लेते हैं, स्पीकर लेते हैं, और स्पीकर नियम के अनुसार कार्रवाइयां करते हैं। क्लियर है? चलिए समाप्त करें, ठीक है, जय हिंद।